के गाइस मैं हुदीब और आप देख रहें डिजिटल धामका तो आज हम बात करेंगे रियल्मी इलेमेंट प्रो प्लास 5D मोबाइल के बारे में जो की मार्केट में इंडिया पे लाउच हो रहा है अजयून 12 पिम को वह भी घमागाथार mobile है यह mobile है बहुत ही धामकाथार है जो फीचर से और पर आगए इस चैनल के बहुत में प्रटेंगे एक यह क्योंकि एस इंट्रेस्टिंग वीडियो चैनल पे आते रहे तो चली मिरते हैं मुबाइल स्क्रीन पे तो गाइस पहले बात करते हैं मुबाइल के लूक के बरे में तो लूक बहुत ज़्यादा प्रीमियम है आप देखी सकते हो और इसका जो वेट है 189 ग्राम की वेट है और 8.7 mm की ठीकनेस है तो गाइस यहाँ पे आपको 6.7 एच के फूल एच्टी प्लास कार्व एमॉलेट डिस्प्ले मिलेगा 120 हर्ज रिफ्रेट की साथ 360 हर्ज TSR रेट मिलेगा आपको और आपको 950 नीट स्पीक ब्राइटनेस अब कर सकते हो तो जो की बहुत ही संदर है इसका जो बीट्रेट है यह वह 10 बीट जो की 1 billion color प्रोडियोस कर सकते है तो आप सोच ही सकते हो कि कितना संदर होगा इसका जो डिस्प्लेग यहां पर जो चीप सेट आपने को देखने को मिलता है वह है MediaTek Dimensity 7050 की जो की बहुत ही लेटेस्ट चीप सेट है इस मोबाइल की परफॉमेंस भी बहुत ही अच्छा है जो की 6 lakhs की आसपास है तो बहुत ही बढ़िया बात है तो यहां पर आपको 5000 MHz की मैसीब बैटरिक देखने को मिलता है एंड 100W की सुपर फरस्ट चार्जिंग को भी देखने को मिलता है तो यहां पर आपको 100% चार्ज होने में लग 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 अप्रक्स 30 मिनेट टाइम लगेगा उसे ज्यादा भी लग सकता है 40 मिनेट अप पकड़ सकते हो तो यहां पर आपको 200 मेगापिक्सिल ओए सैंसोंग एच्पी 3 केमेरा देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही संदर है उसके साथ वाइड एंगल के लिए 8 MP3 एंड सुपर मैक 2 MP जो की बहुत ही संदर होगा तो यहां पर रियार के साथ 4K वीडियो सुट कर सकत हो 30 fps बीट्रेट के साथ 1080 के अब सुट कर सकते हो 60 fps के साथ नाइट मोड भी है श्लो मोशन भी देखने को मिलता है टाइम लैस्पी देखने को मिलता है जो की बहुत ही संदर है बहुत कुछ कर सकते हो इस रेयर के साथ आप तो यहां पर आपको 32 MP की सेल्पी कैमेरा भी दे करें विजने को मिलता है तुम बहुत सदर है मोग्वाब हैस प्राइब कर know में तो इसका मोबार् प्राइस जो होने बुख वाला है लेकिन भी ओपी से लगे डिकलर नहीं हो आहí इस प्राइस तो हम स्यून नहीं है कि स्दों सीरे कि कितना होने वाला लेकिन लगबग बर स झाल झाल